Hello everyone, welcome to Free Study. So the next video for Insta August 2020 current affair compilation. हमने जून 2019 से लेकर जुलाई 2020 तक के सभी वीडियोस अपलोड कर दिए हैं एंड प्लेलिस्ट भी बना दी हैं। आप चाहें तो देख सकते हैं चैनल पर एंड सभी प्लेलिस्ट, अगर आपको कोई मंथ का पर्टिकुलर CRENT AFFAIR का वीडियो देखना है तो आप वो भी देख सकते हैं, प्लेलिस्ट के अंदर आपको ईजिली मिल जाएगा। अगस्त का CRENT AFFAIR का कंपाइलेशन और करेंगे हम, सितंबर का नहीं करेंगे, सितंबर का हम अक्टूबर के प्रीलिम्स के बाद करेंगे। मैं आपको दोबारा से इस बात को बता देती हूँ, सितंबर के CRENT AFFAIR compilation का वेट आप मत कीजिएगा प्लीज़, आप उसको वेबसाइट से डेली अटेम्प्ट कर लें, क्विज करके देख लें, ठीक है। अगस्त का आपको विद इन सिक्स या सेवन डेज कंप्लीट मिल जाएगा, means, uh, most probably tenth August, tenth, uh, September तक हम इसको कंप्लीट कर देंगे। After that revise, revise and only revise. So table of contents हम नहीं पढ़ेंगे, ये हमारा टाइम वेस्ट करेंगे क्योंकि इसको हम टॉपिक्स वाइज ही करते रहेंगे। पीडीएफ को आप भी डाउनलोड कर लें चैनल, अ, वेबसाइट से, साथ साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें एंड वीडियोस को शेयर भी करें, ठीक है। वीडियोस को आप फेसबुक पर शेयर कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर कर सकते हैं एंड अगर आप अपने फ्रेंड्स के साथ पढ़ाई कर रहे हैं तो वहाँ भी शेयर आप कर सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं जी एस वन से। एट पेजेस तो हमारे ऐसे ही चले गए हैं, वन सेवेंटी पेजेस हैं तो अराउंड वन सिक्सटी पेजेस, तो कोशिश यही रहेगी कि ट्वेंटी पेजेस हम पर डे करें एंड अगर हो सकेगा तो थर्टी भी करेंगे ताकि हमारा within seven and eight days ये कंप्लीट हो जाए। So let's start with topics. Indian culture will cover the salient aspects of art forms, literature and architecture from ancient to modern times. तो नगारा आर्किटेक्चर ऑफ अयोध्या राम मंदिर, तो अयोध्या का जो राम मंदिर है वो नगारा, अ, जो स्टाइल होता है नॉर्थ इंडिया की तरफ उसके अकॉर्डिंग बनेगा, ठीक है। तो राम जन्मभूमि आर्ट एंड कल्चर में आपने पढ़ा होगा Nagara style of temple architecture northern India को बिलोंग करता है एंड इसके अंदर क्या-क्या होता है वो मैं अभी आपको डायग्राम में भी बताऊंगी। तो ये सबसे पहले तो ये एक ऊंचाई पे बनाया जाता है, आप रेस्ड प्लेटफॉर्म पे, उसे कहते हैं जगती। ऑल राइट, then, अ, जो गर्भगृह होता है, गर्भगृह के सामने होता है मंडप। Then, uh, these are adorned with shikhar. शिखर भी आपको मैं अभी डायग्राम के अंदर दिखाती हूँ। जो गर्भगृह के ऊपर मीन्स लगता है, these are adorned with shikhar, the tallest one being above the garbhagriha. तो गर्भगृह के ऊपर जो सबसे बड़ा शिखर है वो लगाया जाता है। जो नगारा स्टाइल है, ध्यान रखिएगा इसके अंदर बाउंड्री वॉल्स और गेटवेज नहीं होते, जबकि आपके स-, आ, जो ड्राविडियन स्टाइल है उसके अंदर होता है। यहाँ पर कोई वाटर टैंक भी नहीं होता टेम्पल प्राइजेज में, ठीक है। एंड प्रदक्षिणा पथ इज कवर्ड। ओके, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। जो गर्भगृह है वो हमेशा टॉलेस्ट टावर के नीचे आपको दिखेगा।
देन देखिए ये आपको बेसिक फॉर्म्स बताने से पहले यहाँ पर हम उसको इसको देखेंगे क्योंकि ये बहुत छोटा-छोटा दिखाई दे रहा है, बट मैं आपको इसको भी दोबारा से दिखा देती हूँ because this is important art and culture से भी अगर हम इसको रिलेट करें तो ये आप देखिए नगारा स्टाइल, अभी इसको, आ, जो राम मंदिर का जो आर्किटेक्चर जो बना हुआ है उसके अंदर भी देखेंगे। दिस इज़ योर अमलक, जो ऐसे होता है ना, दिस इज़ योर अमलक, ये आपके मंडप से, ठीक है, तीन भी हो सकते हैं। This is your plinth, means जो थोड़ा हाई, जो मीन्स जो ऊंचाई जिस चीज़ से बनी हुई है। देन ये आपको दिखाई दे रहा होगा this is your axis mandi, this is your shikhar, this is your garbhagriha, जहाँ पे आपका जो मूर्ति है वो रखी रहेगी। दिस इज योर गर्भगृह, मीन्स गर्भगृह के अंदर क्या रखी रहेगी, इमेज। कोई टेंपल वो नहीं है, पानी नहीं है, ठीक है, कोई गेटवेज नहीं है, कोई वॉल्स नहीं है। अब ये है आपका द्रविडियन, ये होता है गोपुरम यहाँ पर। देन ये है आपका मंडप, ओके, वहाँ पे देखे थे हमने तीन मंडप भी होते हैं। नाउ दिस इज़ योर विमान, ठीक है, यहाँ पे विमान भी होता है, ये गर्भगृह है, ये शिखर है। आप इसको आर्ट एंड कल्चर, अगर आप नितिन सिंघानिया की बुक पढ़ रहे हैं वहाँ से आप देख सकते हैं, एंड इलेवेंथ क्लास की जो आर्ट एंड कल्चर की बुक है वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो बेसिक फॉर्म गर्भगृह मीन्स वो रूम जहाँ पे जो डाइटी होते हैं उनको रखते हैं। मंडप मीन्स जो हॉल होता है एंट्रेंस का, ठीक है, जैसे मंदिर के बाहर जहाँ पे सब लोग बैठे रहते हैं, तो आप उससे ध्यान रखिए। शिखर, शिखर वो माउंटेन होती है like spire which have different shapes, pyramidical भी हो सकता है, कर्वी लीनियर भी हो सकता है, ठीक है, कर्वी लीनियर ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके का जो शिखर होता है वो बना रहता है, ठीक है। शिखर जैसे कि आपने देखे होंगे मंदिर ऐसे ऐसे, अभी यहाँ पे कोई मंदिर है नहीं जो मैं आपको दिखा सकूँ, अभी इसके अंदर डायग्राम के अंदर हम देख लेंगे। कर्वी लीनियर भी होते हैं, ऐसे भी बन सकते हैं। एंड वाहन, वाहन क्या होता है, जो व्हीकल हो डाइटी का, तो उसको भी कभी-कभी रखा जाता है, खास करके द्रविडियन में। तो नगर आर्किटेक्चर को हमने तीन स्कूल्स के अंदर भी ये आपको नितिन सिंघानिया बुक में मिल जाएगा कि उड़ीसा का क्या स्कूल है, खजुराहो का एंड सोलंकी का। ये दोबारा से आप डायग्राम यहाँ पर देखिए, ये आपका टेम्पल कुछ इस तरीके का बनेगा। तो ये आपका जगती है, मीन्स जो रेस्ड प्लेटफॉर्म है, दीज आर द मंडप्स। ये देखिए तीन मंडप्स हैं, पहले छोटा फिर छोटा फिर बड़ा, ओके। देन ये आप यहाँ पे जहाँ पे मूर्ति रखी जाएगी गर्भगृह के अंदर, अब जो है पे चक्कर लगाते हैं, चक्कर लगाते हैं ना, तो उसे कहते हैं पथ, प्रदक्षिणा पथ। ये आपका शिखर है, ठीक है, दिस इज योर शिखर। ये आपका कलश है एंड यहाँ पे जो आपका झंडा है दैट इज ध्वज। So now let's start with citizenship of Buddha, India and Nepal in war of words. तो कहाँ के थे बुद्धा, इंडिया के हैं या नेपाल के हैं, कहाँ की उनकी सिटीजनशिप है, इस बात पर लड़ाई चल रही है इंडिया और नेपाल के बीच में। तो शब्दों की लड़ाई चल रही है कि गौतम बुद्धा का जो ओरिजिन है वो कहाँ से हुआ। तो लुम्बिनी, कपिलावस्तु आपने सभी ने सुना होगा, तो आइए थोड़ा पढ़ लेते हैं। नेपाल जो था, it is the land of origin of Lord Buddha. ये काठमांडू के मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स, जो हमारे मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स हैं, उन्होंने कहा काठमांडू के अंदर रिसेंटली आफ्टर, क्योंकि इंडिया के जो एक्सटर्नल अफेयर्स थे ये वहाँ के सॉरी एक्स फॉरेन अफेयर्स ने कहा है, हमारे जो इंडिया के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, उन्होंने कहा कि जो Describe the founder of Buddhism as one of the greatest Indians ever, कि बुद्धिज़्म का फाउंडेशन करना, बुद्धिज़्म को फाउंड करना, ये इंडियंस का काफ़ी अच्छी अचीवमेंट है। जब उन्होंने ऐसा कहा तो वहाँ के भी जो फॉरेन अफेयर थे उन्होंने भी रिप्लाई किया कि जो नेपाल है वो लैंड ऑफ ओरिजिन है लॉर्ड बुद्धा का। हिस्ट्री क्या कहती है आपने पढ़ी होगी, थोड़ा सा यहाँ भी पढ़ लेते हैं। Gautam Buddha was a prince of Shakya republic, Shakya clan के थे, and which extended till the current border order और region of India and Nepal. जो कैपिटल थी वो कपिल वस्तु थी, जो लोकेशन है जो कि मेंटेन मतलब बताते हैं historians. And by the time Gautam was born to Shakya chief, उनके जो फादर का नाम था वो था शुद्धोधन एंड मदर का नाम था महामाया। ओके, जो the republic was a vassal of Kosal kingdom, Kosal kingdom के से ये बिलोंग करते थे। बुद्धिस्ट टेक्स्ट के अंदर जो शाक्य की जो चीफ फैमिली थी, it has been identified with the Ikshvaku lineage and it is same lineage as Lord Ram. Now Ayodhya जो है अंडर कौशल, आपने पता होगा वहाँ के प्रसन्नजीत, ये सब आपने नाम सुने होंगे, रीड किए होंगे। तो अयोध्या जो थी वो it was the central line of Ikshvaku tree, जो कि एक्सपेंड कर रहे हैं नेपाल तक एंड इंडिया पर, इंडिया में भी एज द बॉर्डर्स, क्योंकि उस टाइम पे जो बॉर्डर्स थे वो डिफाइंड नहीं थे जैसे कि आज हैं। तो बुद्धिस्ट टेक्स्ट के अकॉर्डिंग जो बुद्धा, जो गौतम बुद्धा थे उनका जन्म हुआ था जब उनकी जो मदर महामाया थी वो ट्रैवल कर रही थी। सो, वो लुम्बिनी में उनका जन्म हुआ जो कि नेपाल में है, एंड लुम्बिनी एक यूनेस्को डिक्लेयर्ड हेरिटेज साइट भी है। एंड इंडिया क्या कहता है, इंडिया ये कहता है कि जो गौतम है उनका जो मीन्स लालन पालन हुआ, मीन्स जब वो बड़े बड़े हो रहे थे तो कपिल वस्तु के अंदर, and which whose location is yet to be identified conclusively. So उन्होंने कपिल वस्तु जो था वो छोड़ दिया था अपने स्पिरिचुअल क्वेस्ट को फुलफिल करने के लिए, एंड फिर वो राजगृह बिहार के अंदर आ गए थे, and he was still prince Gautam. So conclusion क्या है, कंक्लूजन यही है कि गौतम बुद्ध को जो एनलाइटनमेंट प्राप्त हुआ था वो बोध गया के अंदर हुआ था, इंडिया के अंदर, एंड यहीं से जो गौतम थे वो बुद्ध बने थे। चार डिकेड्स इन्होंने अपने लाइफ के यहाँ पर गुजारे थे इंडिया नेपाल बॉर्डर्स के पास। गौतम बुद्ध ने जो अपना पहला सरमन दिया था वो वाराणसी के अंदर दिया था। And he kept wandering and in the vast expanse of the kingdom of Magadh. And जो बुद्धा की जो मीन्स उन्होंने जो अपनी लास्ट जो जीवन बिताया था, मीन्स जहाँ पे उनकी मृत्यु हुई थी वो हुई थी कुशीनगर में, a town in eastern UP. So conclusion यही है कि उस टाइम पे तो देखिए सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट था नहीं, it was not a concept कि पॉलिटिकल बाउंड्री क्या है एंड ऑल, बाउंड्रीज चेंज होती रहती हैं। So his life was model as a citizen of humanity. तो नेपाल का जो क्लेम है कि गौतम बुद्धा जो थे वो नेपाली सिटीजन थे या उनको नेपाली आइडेंटिटी देना, सो it means थोड़ा अनफेयर लगता है, क्योंकि uh, जो बुद्धा थे, जो गौतम थे, वो जनरल रेजिडेंट इंडिया के ही थे। And yes he was born in Nepal, but उनकी जो प्रेग्नेंट मदर थी what was in journey, तो जर्नी के टाइम पे वहाँ पे जन्म हो गया। सो वो क्लेम कर रहे हैं। Now India Buddhist religious places, तो अब आप प्लेसेस भी देख लीजिए कहाँ कहाँ पर आपको बुद्धिज्म मिलता है। ये पहले आपको मैंने पूरा वैसे दिखा दिया है, अभी मैं आपको छोटा छोटा करके बड़ा करके दिखाती हूँ। तो ये आप देख सकते हैं लेह है, ठीक है, this is your Leh, Leh है, धर्मशाला है, ताबो मोनेस्ट्री है। यहाँ पर आपको दिल्ली, मथुरा, सांची, ठीक है, ये आप उत्तर प्रदेश एंड बिहार के अंदर देखिए सबसे ज़्यादा है। श्रावस्ती, कुशीनगर, सारनाथ, कौशाम्बी, विशा, वाराणसी, बोध गया, पटना गया, हाजीपुर, राजगीर, नालंदा, कुरी, कुर्कीहर। ओके, यहाँ पे आपको दिखेगी रुमटेक, तवांग। देन यहाँ पर आप देखिए अजंता, एलोरा, नाम द्रोलिंग मोनास्ट्री, नागार्जुना कोंडा, तो ये सब बुद्धिस्ट प्लेसेस हैं। Now Orissa to give face lift to eleventh century Lingaraj temple. तो उड़ीसा गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि वो मीन्स जो ग्यारहवीं सेंचुरी के अंदर जो लिंगराज टेम्पल बना था उसके लिए कुछ मीन्स हेल्प करेंगे, एक 350 ईयर का स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चरल स्टेटस उसको प्रोवाइड करेंगे। तो क्या है ये spiritual and ecological ambience create करने की कोशिश की जा रही है। लिंगराज टेम्पल, अ, शिवा के लिए है, गॉड शिवा के लिए। इसे बनाया था किंग जजति केशरी ने ऑफ सोमवंश। सोमवंश के किसने? किंग जजति केशरी ने। नाउ ये रेड स्टोन में बना हुआ है, कलिंगा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर है, बिंदु सागर लेक के आसपास बना हुआ है। ये जो टेम्पल है इसे बनाया था सोमवंशी डायनेस्टी ने एंड जो लेटर एडिशंस किए थे वो किसने किए थे? गंगा रूलर्स ने। इस टेम्पल के अंदर विष्णु की भी इमेजेस हैं। नाउ दियूला स्टाइल जो टेम्पल है, लिंगराज टेम्पल जो है वो दियूला स्टाइल के अंदर बना हुआ है। मीन्स इसके अंदर चार आपके आ, वो दिखाई देंगे, कंपोनेंट्स दिखाई देंगे। जैसे एक आपको दिखाई देगा विमान, देन आपको दिखाई देगा जगमोहन, जगमोहन मीन्स जहाँ पे असेंबली या हॉल जिसे कहते हैं। देन नाट्य मंदिरा जो फेस्टिवल, फेस्टिवल हॉल है। देन भोग मंडप मीन्स जहाँ पे भोग लगाया जाता है। ये आप देख सकते हैं दोबारा से, this is your Khakkar e Deula, this is your Pidia, Pida Deula. ये आप उस बुक में पढ़ सकते हैं, नितिन सिंघानिया की बुक में अच्छे से बताया हुआ है। This is your Rekha Deol, ठीक है, this is Rekha Deol and ये आपका मंदिर से रिलेटेड है and this is Garbhagriha. Now cultural heritage of Hyderabad, तो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने फिफ्टियथ वेबिनार ऑर्गेनाइज किया जिसका टाइटल था कल्चरल हेरिटेज ऑफ हैदराबाद देखो अपना देश सीरीज के अंदर। तो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के अंदर ही आएगा देखो अपना देश, तो एंड स्पिरिट क्रिएट करनी है एक भारत श्रेष्ठ भारत की। तो हैदराबाद जो है उसे city of pearls, city of Nizam, Nizam तो आप जानते ही होंगे, सिटी ऑफ पर्ल्स भी कहा जाता है। एंड इनकी एक वाइब्रेंट हिस्टोरिकल लिगेसी रही है। कुतुब शाही डायनेस्टी भी यहाँ पर थी, जो मोहम्मद कुतुब कुली कुतुब शाह थे, उन्होंने हैदराबाद को बनाया था 1591 में।
And beyond the fortified Golconda. 1687 में जो सिटी थी इसको मुगल्स ने एनेक्स कर लिया था। 1724 में जो मुगल गवर्नर थे निज़ाम असफ झा, इन्होंने अपनी सॉवरेनिटी जो थी वो घोषित कर दी थी एंड कहा था अब हमारी असफ जाही डायनेस्टी है एंड हम निज़ाम्स कहलाएँगे। हैदराबाद को इम्पीरियल कैपिटल कहा जाता है असफ जाहीज का 1769 से 1948 तक। कुछ इंपॉर्टेंट कल्चरल साइट्स देखेंगे हैदराबाद की। यहाँ पे गोलकोंडा फोर्ट है हैदराबाद के अंदर, तो ये किसने बनाया है? ये काकटिया डायनेस्टी ने बनाया था थर्टीन सेंचुरी के अंदर। देन आपको चौमहल पैलेस मिलेगा, maybe I am pronouncing it wrong so please bear for that. So once the city of Asaf Jahi dynasty, इस इनको UNESCO Asia Pacific heritage merit award भी मिला था। देन चार मीनार भी यहाँ पर है, मक्का मस्जिद भी यहाँ पर है जो औरंगज़ेब ने कंप्लीट की थी। देन वारंगल फोर्ट भी यहाँ पर है क्योंकि वारंगल जो आपको उनकी जो कैपिटल थी काकटिया डायनेस्टी की। देन देखिए वर्ली पेंटिंग, तो इंडियन फोक आर्ट को प्रमोट करने के लिए जो नेशनल फर्टिलाइज़र लिमिटेड है, एक पीएसयू है डिपार्टमेंट ऑफ फर्टिलाइज़र्स के अंदर, उन्होंने महाराष्ट्र का जो फेमस वर्ली पेंटिंग है, ध्यान रखिएगा अभी वॉर चल रही है ना महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स एंड, तो आप उससे थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं। एंड किसके बीच में वॉर चल रही है ज़रा उसको भी मेंशन कीजिए, तो देखते हैं एंड आपको पता है या नहीं है, I know पता तो होगा ही। तो फर्टिलाइज़र्स ने डिस्प्ले किया है महाराष्ट्र का famous Warli painting on the outer walls of its corporate office in Noida. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपकी वर्ली पेंटिंग है। Now unwritten Warli language Indo Aryan language है। Warli painting Maharashtra Warli folk paintings के लिए जाना जाता है। टेंथ सेंचुरी एडी से इसकी जड़ें जो हैं वो देखी जा सकती हैं। जड़ें मीन्स पेड़ों की जड़ें नहीं, ये पेंटिंग की, ठीक है, मजाक है, I know आपको पता होगा। तो रॉक शेल्टर्स अगर आप भीमबेटका के अंदर देखेंगे तो वहाँ पे आपको थोड़ी सी ऐसी नज़र आएंगी। सेंट्रल थीम क्या रहती है, जैसे हंटिंग करना, फिशिंग करना, फार्मिंग, डांसेस, ट्रीज, एनिमल्स। जो वुमेन होती हैं वो इनको बनाती हैं। बेसिक आइडिया यही है, सर्कल, ट्रायंगल, स्क्वायर इस तरीके से बनाई जाती हैं। देन ओनम, ओनम ये देखिए लीजेंड ऑफ महाबली। पहले आप ये डायग्राम देख लीजिए, ये पिक्चर देखिए बहुत अच्छी है, इसको देख के आपको याद रहेगा। ओनम जो फेस्टिवल है ये किस महीने की शुरुआत की याद दिलाता है? चिंगम। चिंगम एक मोटू पतलू शो आता है उसके अंदर आता है, मेरी बेटी है वो देखती है। सो उस आ, एक पुलिस मैन है एंड काफ़ी फ़नी करेक्टर है, तो चिंगम आपको याद रहेगा शायद, तो उसके लिए सेलिब्रेट किया जाता है। फर्स्ट मंथ होता है सोलर मलयालम कैलेंडर कोलावर्षम के अकॉर्डिंग अगस्त सितंबर में मनाया जाता है। टेन डेज़ का फेस्टिवल होता है and culminates with Thiruvonam, most important day. Festival क्या है? जो फेस्टिवल है वो वेलकम करता है किंग महाबली का, मीन्स ऐसा माना जाता है कि इनकी जो आत्मा है वो केरला के अंदर आएगी at the time of Onam. जैसे हमारे यहाँ होता है ना दिवाली पर कि आपको दिए वगैरह जला के रखने हैं क्योंकि आ, माता लक्ष्मी आएंगी। So it is also celebrated as the festival of paddy harvest. Paddy आपको पता होगा क्या होती है, राइस, उसके हार्वेस्ट के लिए इसको सेलिब्रेट किया जाता है। एंड फेस्टिवल के टाइम पर जो लोग होते हैं वो अच्छी अच्छी ड्रेसेस पहनते हैं, ओणम साध्या बनाते हैं एंड पू कोलम मीन्स फ्लावर्स के फ्लावर से रंगोली बनाते हैं, वल्लम कली बोट रेस होती है, पुल्ली कली टाइगर डांस होता है, ठीक है, काई कोटू काली ओनम डांस होता है, कुमाती कली मास्क डांस होता है, ठीक है। ओनम पोंगल आपको पता होना चाहिए। Now, modern Indian history from the middle of 18th century until the present, significant events, personalities and issues. So, Bal Gangadhar Tilak's 100th death anniversary. तो फ्रीडम फाइटर थे, स्ट्रॉन्गेस्ट प्रोमोनेंट थे, प्रोपोनेंट थे किसके, पूर्ण स्वराज के और total self rule. Lokmanya Bal Gangadhar Tilak की हंड्रेड डेथ एनिवर्सरी फर्स्ट अगस्त को सेलिब्रेट की गई। Now he was the part of Lal Bal Pal, Lal से लाला लाजपत राय, बाल से बाल गंगाधर तिलक एंड पाल से बिपिन चंद्रा पाल। इनको त्रोइका कहा जाता था क्योंकि तीन लोग थे ये। फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट इन्होंने लिखी है बाल गंगाधर तिलक ने। एंड जवाहरलाल नेहरू इन्हें फादर ऑफ इंडियन रिवॉल्यूशन कहते थे, महात्मा गांधी ने मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया कहते थे। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। देन देखिए इनका जो फेमस स्लोगन था वो यही था कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है एंड मैं इसे लेकर रहूँगा and I shall have it. तो बर्थ एनिवर्सरी ट्वेंटी थर्ड जुलाई को मनाई जाती है, ठीक है। उसके ऊपर आर्टिकल ऑलरेडी पब्लिश कर दिया गया था, वो आपने देखा होगा, ऐसा INSIGHTS IAS हमें बोल रहा है। तो बाल गंगाधर तिलक। देन अबिन अबिंद्रा हाँ सॉरी अबिंद्रनाथ टैगोर, तो ये भी आपने देखे होंगे, पेंटिंग से काफ़ी ज़्यादा रिलेटेड करते हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर के आ, भाई थे, नेफ्यू थे, सो भतीजे थे sorry. And National Gallery of Modern Art New Delhi ने आ, जो टाइटल दिया है ग्रेट मेस्ट्रो अबिंद्रनाथ टैगोर, ताकि इनकी 150 बर्थ एनिवर्सरी 7 अगस्त 2020 को आ, याद रखी जा सके। तो आ, कौन थे ये? नेफ्यू थे रविंद्रनाथ टैगोर के। रविंद्रनाथ टैगोर आप सबको पता होंगे, one of the most important personality जिन्होंने ब्रह्मो समाज को फाउंड किया था। तो he was the first founder of Swadeshi values. अभी ये अबिंद्रनाथ टैगोर की बात चल रही है। इन्होंने इंडियन सोसाइटी बनाई, ओरिएंटल आर्ट की, बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट को मीन्स फ्लरिश कराया। इन्होंने जो विंड आ, जो वेस्ट थे उनको अपोज किया कि अपने इंडिया में काफ़ी सारी चीज़ें हैं आ, प्रदर्शित करने के लिए, उन्हें प्रदर्शित कीजिए। हिंदू फिलॉसफी के अकॉर्डिंग ही इनकी जो पेंटिंग्स वगैरह होती थी वो आई आती थी। इन्होंने थोड़े बाद में Chinese and Japanese calligraphic traditions को भी इन्वॉल्व किया था।
इनकी फेमस पेंटिंग्स ध्यान रखिएगा, Bharat Mata, then passing of Shah Jahan, my mother, Fairyland illustration and journey's end. Now जो अबिंद्रनाथ थे, इन ये राइटर भी थे, इनके जो लिटरेरी वर्क्स थे वो खासकर बच्चों के लिए होते थे। इनकी कुछ बुक्स भी हैं जैसे बूढ़ो एंगला, खेरेर पुतुल, राज काहिनी। विलियम रॉथेनस्टीन ने भी हेल्प की थी रविंद्रनाथ टैगोर को कि वो अपनी जो गीतांजलि है उसको पब्लिश करें इंग्लिश के अंदर। अरेबियन नाइट सीरीज़ जो है वो इनका नोटेबल वर्क है। तो इनके जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं, revise them again and again. Then देखिए पिंगली वेंकैया, तो बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाती है इनकी सेकेंड अगस्त को, 2 अगस्त 1876 में आंध्र प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। इन्हें झंडा वेंकैया भी कहा जाता है। ये फ्रीडम फाइटर थे, इंडियन जो नेशनल ट्राई कलर है उसके ये डिज़ाइनर हैं, ओके, बनाया था इन्होंने। तो नेशनल फ्लैग जो था उसका सो 1918 एंड 1921 के बीच में जो वेंकैया थे उन्होंने इशू उठाया था कि हमारा खुद का फ्लैग होना चाहिए। And he was the lecturer, means वो लेक्चरर थे आंध्र नेशनल कॉलेज मछलीपट्टनम के अंदर। फिर वो महात्मा गांधी से मिले विजयवाड़ा के अंदर, अपनी पब्लिकेशन उन्होंने शो की, डिज़ाइन शो किया फ्लैग का। तो गांधी ने वेंकैया से पूछा कि आप जो है न, मतलब एक नया बनाइए। एंड इंडियन नेशनल कांग्रेस की जब मीटिंग होगी 1921 तो तब वहाँ पर उसे लेके आइएगा। तो वेंकैया जो थे वो पहले सिर्फ सैफरन एंड ग्रीन कलर के साथ आए थे, लेकिन बाद में एक स्पिनिंग व्हील भी बीच में लगाया गया, वाइट कलर भी बीच में ऐड किया गया। तो लाला हंसराज सोंधी ने सजेस्ट किया था कि स्पिनिंग व्हील लगाई जाए ताकि इंडिपेंडेंट नेशन शो किया जा सके कि हम लोकल फाइबर से अपने कपड़े खुद बना सकते हैं। तो फ्लैग इनिशियली अडॉप्ट किया इंडियन नेशनल कांग्रेस ने 1931 में। तो ये आप फोटोग्राफ देख सकते हैं पिंगली वेंकैया की। देन अब हम पढ़ेंगे महात्मा अयंकाली। तो प्राइम मिनिस्टर ने याद किया महात्मा अयंकाली को on his one fifty seventh birth anniversary on 28 अगस्त। तो कौन थे ये? 28 अगस्त अठारह में इनका जन्म होता है त्रवनकोर के प्रिंसली स्टेट के अंदर, केरला के अंदर आपको मिलेगा ये आज के केरला में। जो कास्ट डिस्क्रिमिनेशन इन्होंने फेस किया एज अ चाइल्ड, जिसकी वजह से वो एंटी कास्ट मूवमेंट के लीडर बने। महात्मा गांधी ने अयंकली को पुलाया किंग के नाम से बुलाते थे, मीन्स इंडियाज़ ग्रेटेस्ट सन। 1893 में अयंकली जो थे उन्होंने एक ऑक्स कार्ट चैलेंज अडॉप्ट किया था कि द बैन ऑन अनटचेबल्स की जो लोग हैं वो रोड्स को क्यों नहीं यूज़ करने देते हिंदूज, तो उसके लिए इन्होंने चैलेंज किया था। एंड फ्रीडम के लिए ये चले थे एंड जो दंगे थे उन्हें फिर चलियार रॉयट्स कहा गया था। सो अनटचेबल्स के लिए इन्होंने काम किया। काफ़ी सारे चेंजेस इन्होंने करने की कोशिश की जिससे लोगों का भला हो, जिन्हें आज के टाइम पे दलित्स कहते हैं। एंड ये स्टार्टेड, ये मीन्स प्रोटेस्टर थे पुलायर राइट्स के लिए। 1907 में इन्होंने और मीन्स अच्छा काम किया, गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर आ, काम किया। Inspired by Shri Narayan Guru. Shri Narayan Guru आपको एजावा कास्ट से याद आ जाते होंगे, तो ये भी इन्होंने इनके साथ ही मिलकर साधु जन परिपालन संगम स्टार्ट किया ताकि फंड्स उठाए जा सके खुद के स्कूल्स खोलने के लिए। अब हम पढ़ेंगे क्विट इंडिया मूवमेंट के बारे में। टॉपिक्स है फ्रीडम स्ट्रगल। तो सेवेंटी एट्थ एनिवर्सरी 8 अगस्त 2020 को मनाई गई। हर साल 8 अगस्त को अगस्त क्रांति दिन के रूप में मनाया जाता है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुई थी 1939 में एंड जापान जो कि एक्सिस पावर्स का पार्ट था वो ब्रिटिशर्स के खिलाफ था एंड ब्रिटिशर्स ने अपनी जो टेरिटरीज थी वो साउथ ईस्ट एशिया में छोड़ दी थी एंड वहाँ के लोगों को उनके ही भाग्य पे छोड़ दिया था। गांधी का भी विश्वास था कि ब्रिटिश जब इंडिया को भी छोड़ेंगे तो Japan would not have enough reason to invade India. तो जापान का इंडिया में आने का कोई मतलब है नहीं। तो जब ब्रिटिश सेटबैक्स के बारे में सुना और वॉर टाइम डिफ़िकल्टीज़ के बारे में सुना कि प्राइजेस किस तरीके से बढ़े हैं एंड जो फेलियर था क्रिप्स मिशन का भी, क्रिप्स जब क्रिप्स मिशन भी आया था यहाँ पे इंडिया के लिए, तो ये सब एक मीन्स रेमेडी प्रोवाइड करने की कोशिश लगी कि और गांधी जी ने एक मीन्स नारा दिया कि डू और डाई, कहाँ पर? गोवालियन टैंक मैदान के अंदर। एम यही था कि ब्रिटिश रूल को अब ख़त्म करना है, हमें फ्री इंडिया चाहिए, हम एक प्रोविजनल गवर्नमेंट बनाएंगे आफ्टर ब्रिटिश विड्रॉल एंड अगर नहीं माने तो हम ब्रिटिश रूल के खिलाफ सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट भी सैंक्शन करेंगे। क्या कहा गया गवर्नमेंट सर्वेंट्स को? क्या कहा गया कि अपनी जॉब मत छोड़ो लेकिन इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रति लॉयल रहो। सोल्जर्स को क्या कहा? आर्मी में रहो लेकिन जो पैट्रियट्स है उनके ऊपर फायर मत करना। पीजेंट्स को क्या कहा? रेंट तभी पे करो अगर लैंडलॉर्ड और ज़मींदार एंटी गवर्नमेंट है, और अगर वो गवर्नमेंट के साथ है तो फिर रेंट भी आप मत पे कीजिए। प्रिंसेस के लिए क्या कहा कि लोगों को सपोर्ट करें, उनकी सॉवरेनिटी को एक्सेप्ट करें। People of the princely states के लिए क्या कहा गया कि रूलर को तभी एक्सेप्ट कीजिए अगर वो एंटी गवर्नमेंट है। कुछ नेशनल लीडर्स महात्मा गांधी, अब्दुल कलाम आज़ाद, जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, इनको तभी अरेस्ट कर लिया गया था। कांग्रेस को कह दिया था कि ये मतलब अनलॉफुल एसोसिएशन है। पहला जो मूवमेंट का हाफ था वो पीसफुल था, जो सेकंड हाफ था वो वायलेंट हो गया था, दंगे हो गए थे, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स, रेलवे स्टेशंस जलाए गए थे। लॉर्ड लिनलिथगो ने जो पॉलिसी थी वो वायलेंस की अडॉप्ट की थी, ठीक है। लॉर्ड लॉर्ड लिनलिथगो थे ना थर्टी एट से नहीं थर्टी सिक्स टू फोर्टी फोर थे ये।
देन देखिए जो वाइसरॉय की काउंसिल थी, मुस्लिम्स, कम्युनिस्ट पार्टी एंड जो अमेरिकन्स थे, इन्होंने ब्रिटिशर्स का साथ दिया था, ध्यान रखिएगा। ड्रॉबैक्स क्या थे? वॉयलेंट मेथड्स यूज़ किए गए, लीडरशिप की कमी थी, कुछ पार्टीज़ ने नहीं सपोर्ट किया, अभी मैंने आपको बताया हिंदू महासभा ने भी नहीं सपोर्ट किया था। इसी टाइम पर जो सुभाष चंद्र बोस थे वो इंडियन नेशनल आर्मी बना रहे थे, आज़ाद हिंद गवर्नमेंट बना रहे थे कंट्री के बाहर से ही। जो सी राजगोपालचारी थे वो कंप्लीट इंडिपेंडेंस के फेवर में नहीं थे, तो इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस से रिज़ाइन कर दिया था, ध्यान रखिएगा। अरुणा आसफ अली जो जैसे ग्रांट ओल्ड लेडी कहा जाता है, इन्होंने जो गोवालियन टैंक मैदान था मुंबई के अंदर, वहाँ से इन्होंने ये जो मूवमेंट था इसको कंटिन्यू रखा था। उषा मेहता जो थी वो अंडरग्राउंड रेडियो स्टेशन चलाती थी, तो ये प्रीलिम्स में पहले भी पूछा जा चुका है। देन देखिए post independence consolidation and reorganisation with the country 1947 pact on Gorkha soldiers. तो फॉरेन मिनिस्ट्री ऑफ नेपाल ने कहा कि जो 1947 का एग्रीमेंट हुआ था India, Nepal and United Kingdom के बीच में, वो रिडंडेंट है। क्या था ये? एंग्लो नेपालीज वॉर हुई थी 1914-1860 में, तो ब्रिटिशर्स ने डिसाइड किया था कि वो गोरखा सोल्जर्स को मीन्स अपॉइंट करेंगे 1815 में। जब इंडिया की इंडिपेंडेंस हुई तो जो क्वेश्चन था कि जो टेन रेजिमेंट्स हैं गोरखा सोल्जर्स के, उन्हें सेटल किया जाए through Britain, India and Nepal tripartite agreement. फिर ये जो एग्रीमेंट था इन्होंने गोरखा रेजिमेंट्स को डिवाइड कर दिया कि ब्रिटिश एम्पायर जो है वो टू पार्ट्स में डिवाइडेड है, एक इंडिया एंड एक यूके। देन इन्होंने ये भी अश्योर किया कि जो गोरखा के जो सोल्जर्स हैं नेपाल के, जब वो ब्रिटिश मिलिट्री को सर्व कर रहे हैं सो दे विल मीन्स उन्हें कुछ सैलरीज मिलेंगी एंड प्रिविलेजेस भी मिलेंगी। तब से इशू ये चल रहा है कि जो गोरखा वेटरन्स हैं कि जो गोरखा वेटरन्स हैं वो एलिज करते हैं कि यूके जो है वो उनके अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेट करता है एंड अभी काला पानी रीज़न के लिए इशू दोबारा से सामने आया है। तो गोरखास जो थे वो थ्री परसेंट थे इंडियन आर्मी के अंदर एंड 2015 में इन्होंने 200 ईयर्स ऑफ सर्विस भी कंप्लीट किए। इनका जो वेपन है खुकरी, ये लोग यूज़ करते थे, कर्व्ड शेप का होता है। क्वीन एलिजाबेथ जो थे उनको गार्ड करते थे टू पर्सनल गोरखा ऑफिसर्स। तो इंडियन आर्मी चीफ जो हैं उन्हें is granted the honorary post of general in the Nepal army. तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, ये आप थोड़ा सा देख लीजिए। This is your Kalapani, Uttarakhand की पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर, एंड ये आपकी शारदा रिवर है। नाउ पाकिस्तान का नया मैप आ गया है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने नया पॉलिटिकल मैप दिखाया और जहाँ पे जम्मू कश्मीर, लद्दाख, सर क्रीक, जूनागढ़ सबको अपने मैप के अंदर शो कर दिया कि ये एस्पिरेशन ऑफ पीपल है। तो ये एब्सर्डिटी माना माना गया है, अनटेनेबल क्लेम्स है, कोई वैलिडिटी, कोई इंटरनेशनल क्रेडिबिलिटी नहीं मिलेगी पाकिस्तान को। पाकिस्तान का जो ऑब्सेशन है टेरिटोरियल एग्रेंडिजमेंट का, वो एक क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को शो करता है।
जो मैप है वो रिलीज़ किया गया। इंडियन गवर्नमेंट जब फिफ्थ अगस्त के जो डिसीजन थे जम्मू एंड कश्मीर के उससे आ, पहले एंड कि क्योंकि इंडिया ने स्टेट्स को टू यूनियन टेरिटरीज में डिवाइड कर दिया था ना, तो ये मूव जो है वो इंडिया ने क्योंकि पीओके को भी union territory of Jammu and Kashmir में शो किया है, गिलगित बल्तिस्तान को लद्दाख में शो किया है, तो उसके लिए टिट फॉर टैट करना चाह रहे हैं। सर क्रीक, सर क्रीक एक 96 किलोमीटर की वाटर है, आपको गुजरात के पास मिलेगी, इंडिया एंड पाकिस्तान के बीच में। रन ऑफ कच्छ के मार्शलैंड्स है वो, उन्हें पहले बानगंगा भी कहते थे, ब्रिटिश रिप्रेजेंटेटिव के, आ, के बाद इसका नाम सर क्रीक रखा गया। अरेबियन सी के अंदर ये जाती है एंड कच्छ रीजन जो है गुजरात का उसे सिंध पाकि-, प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान से अलग करती है, ठीक है, ये आपको दिखाई देगी, ठीक है। This is your Sir Creek. Then related dispute क्या है, पाकिस्तान ये क्लेम करता है कि ये एरिया भी हमारा है, एंटायर विड्थ जो है एस्टुअरी की। एस्टुअरी क्या होता है, जैसे मान लीजिए दो, आ, एरियाज है एंड यहाँ से जो रिवर जाती है, ठीक है, दिस इज योर एस्टुअरी, मतलब मिड के अंदर। एंड डेल्टाज क्या होते हैं, डेल्टाज मीन सेडिमेंट्स जमा करेंगे, यहाँ से भी पानी जाएगा, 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 that's, that is delta. तो इंडिया ने जो थालविक डॉक्ट्राइन है वो शो की कि जो रिवर बाउंड्रीज है वो मिड चैनल के थ्रू ऑलरेडी, अ, सेटल हो चुकी हैं। जूनागढ़, जूनागढ़ कोस्टल गुजरात का ही पार्ट है, काठियावाड़ रीजन के अंदर आता है एंड इंडिया में को इन्होंने ज्वाइन किया था 1947 में प्लेबिसाइट के थ्रू 1948 के अंदर। ये आपका जूनागढ़ है, ठीक है, this is the Junagadh. Now seventy fourth Independence Day, तो इंडिया जो है वो इंडिपेंडेंस डे 15 अगस्त को क्यों सेलिब्रेट करता है? प्री इंडिपेंडेंस 1929 में जवाहरलाल नेहरू जब कांग्रेस प्रेसिडेंट थे तो उन्होंने टोटल इंडिपेंडेंस का नारा दिया था एंड 26 जनवरी को इंडिपेंडेंस डे पूर्ण स्वराज के रूप से मनाया जाने लगा। सो, 26 जनवरी जो था वो इंडिपेंडेंस डे के रूप में चूज़ किया गया था। कांग्रेस पार्टी 1930 से तभी से ही 26 जनवरी 1950 से इंडिपेंडेंस जो थी वो मना रही थी and it was chosen as Republic Day जब इंडिया सॉवरन कंट्री बन गया क्योंकि ब्रिटिश डोमिनियन नहीं रहे। फिर अगस्त 15 कैसे इंडिया इंडिपेंडेंस डे बना, क्योंकि जो लॉर्ड माउंटबेटन थे उन्होंने एक मैंडेट दिया कि ब्रिटिश पार्लियामेंट जो है वो सभी पावर 30 जून 1948 को इंडियंस के हाथ में दे देगी। And if he had waited, अगर 1948 तक वेट करा होता तो सी राजगोपालचारी के मेमोरेबल वर्ड्स थे दैट कि कोई पावर है ही नहीं इनके पास ट्रांसफ़र करने के लिए। तो माउंटबेटन ने जो डेट थी वो अगस्त 1947 को कर दी, ठीक है, 1948 ना रह के, क्योंकि देखिए कब बोलता 30 जून 1948 को, हाँ 30 जून को ही बोला था, ठीक है, मुझे कंफ्यूजन रहती है जैन, 30 जून को बोला था, लेकिन अगस्त 1947 में ही इन्होंने ये जो डेट थी वो पहले ही अनाउंस कर दी ताकि कोई ब्लड शेड ना हो, कोई दंगे ना हो। एंड माउंटबेटन के जो इनपुट्स थे कि जो इंडिया इंडिपेंडेंस बिल है वो ब्रिटिश हाउस के ऑफ, ऑफ कॉमन्स के अंदर 4 जुलाई को इंट्रोड्यूस हो गया है, विद इन अ फोर्टनाइट पास हो गया है, ब्रिटिश रूल अब एंड हो गया है 15 अगस्त को, तो हम ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो इस वजह से पहले ही हमें क्या हुई, आज़ादी मिल गई। Now Mountbatten ने इसलिए चूज़ की थी क्योंकि ये जो जापान के लोग थे, जापान ने सरेंडर कर दिया था इनके सामने, तो उस टाइम सेकंड एनिवर्सरी थी, तो इन्होंने इसलिए 15 अगस्त 1947 को चूज़ किया था। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा रिपब्लिक डे आपका 26 जनवरी को है, इंडिपेंडेंस डे 15 अगस्त को है। अब कुछ एटीन सेंचुरी से कुछ history of world war, capitalism, communism, socialism ये सब पढ़ेंगे। तो Japan mark seventy fifth anniversary of Hiroshima atomic bombing. कई बार पढ़ चुके हैं, जापान ने 6 अगस्त को 75 साल पूरे कर लिए हैं जब वर्ल्ड का पहला एटॉमिक बॉम्ब अटैक हुआ था। With the corona virus pandemic, क्योंकि जो अब फैल रहा है, तो यूएस ने एटॉमिक बॉम्ब गिराए थे जापानीज सिटी हिरोशिमा पर, ब्लैक रेन इसे कहा गया था। एंड 9 अगस्त को नागासाकी के ऊपर, ठीक है, हिरोशिमा नागासाकी आपको ध्यान रहेगा क्योंकि वर्ल्ड वॉर सेकेंड हुई थी 1945 में, तो जो रिलेशंस थे जापान एंड यूएस के बीच में बहुत ख़राब हो गए थे। उस टाइम यूएस के प्रेसिडेंट थे हैरी ट्रूमैन, इन्होंने कहा था कि एटॉमिक बॉम्ब्स बॉम्ब्स को यूज़ करते हैं। Now in atomic bombs को किसने बनाया था? मैनहट्टन प्रोजेक्ट के अंदर बना था। जो एटॉमिक बॉम्ब हिरोशिमा पर गिराया गया था उसका नाम रखा था लिटिल बॉय, और जो नागासाकी पे गिराया गया था उसका नाम रखा था फैट मैन। तो लिटिल बॉय और फैट मैन किसके नाम है? बॉम्ब्स के नाम है, ठीक है, ये हम पहले भी कर चुके हैं। Women and women related issues, women में साइंस कहाँ से आ गई, चलो देखते हैं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी इंडिकेटर्स 2018, तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी इंडिकेटर्स 2018 एक पीरियोडिक कंपेंडियम होता है स्टेट ऑफ साइंटिफिक रिसर्च का, एंड ये रिसेंटली ही हुआ। ये रिपोर्ट प्रिपेयर की national science and technology management information system ने, एक डिवीजन है department of science and tech की। ये डाटा प्रोवाइड करती है कि साइंटिफिक एस्टैब्लिशमेंट कंट्री के अंदर कितनी हुई हैं। तो इंडिया का जो प्राइवेट सेक्टर रिसर्च कंपनीज हैं वो काफ़ी सारी विमेन को जॉब देते हैं रिसर्च डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ में, इतनी गवर्नमेंट फंडेड एजेंसीज नहीं देती। 2018 के अंदर ये हिस्टोरिक ट्रेंड रहा कि इंडिया के जो साइंटिस्ट हैं बीइंग ओवरवेलमिंगली मैन, वो मैन निकले। Now on the whole means ज़्यादा आदमियों को काम दिया गया। प्राइवेट सेक्टर कंपनीज का ग्रेटर कमिटमेंट यही रहता है कि विमेन साइंटिस्ट को भी फेयरली रिप्रेजेंट किया जाए and all that. Now social pressure जो है विमेन के ऊपर कि फैमिली को देखना है, इसकी वजह से थोड़ा प्रोफेशनल करियर ख़राब हो जाता है, पैट्रियार्कल एटीट्यूड्स है, ठीक है, तो these are the issues. कुछ नई नहीं है, सब वही पुराने घिसे पिटे रीजंस। नाउ कुछ topics, population and associated issues, poverty and developmental issues. Swachh Survekshan 2020 report. तो स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट किसने दिया है? हमें अपने घर को साफ रखना चाहिए, union housing and urban affairs ministry ने, ठीक है, ध्यान रह जाएगा। Two four two four two cities cover की गई, 62 कैंटोनमेंट बोर्ड्स, 92 गंगा टाउन्स। 28 दिनों के अंदर इसको कवर किया गया। जो रैंकिंग्स थी वो किस बेसिस पे थी? सिटीज़ को डिवाइड किया गया पॉपुलेशन के बेसिस पे।
इंदौर जो है वो सबसे क्लीनेस्ट सिटी पाई गई है। इसके बाद सूरत एंड नवी मुंबई। छत्तीसगढ़ जो है वो उन स्टेट्स में नंबर वन में है जहाँ पे हंड्रेड से ज़्यादा अर्बन लोकल बॉडीज़ हैं। अहमदाबाद क्लीनेस्ट मेगा सिटी है। मेगा सिटी क्या होती है, अर्बन लोकल बॉडीज़ क्या होती हैं, क्लास ट्वेल्थ की आई थिंक बुक है ह्यूमन ज्योग्राफी की, please read that. New Delhi जो है वो कैपिटल सिटी, ये तो आपको पता होगा। आ, जो छत्तीसगढ़ की अंबिकापुर है वो क्लीनेस्ट स्मॉलेस्ट सिटी है, ठीक है। देन बेंगलुरु जो है वो उसे बेस्ट सेल्फ सस्टेनेबिलिटी अवार्ड मिला है मेगा सिटी कैटेगरी के अंदर। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Learn it, learn it and learn it. Jharkhand वो क्लीनेस्ट स्टेट है जहाँ पे हंड्रेड अर्बन लोकल बॉडी से कम है। क्लीनेस्ट कैंटोनमेंट है जालंधर कैंट, पंजाब का है। क्लीनेस्ट टाउन जो गंगा पे बना हुआ है वो है वाराणसी। वो सिटीजन, वो सिटीज जहाँ पे पॉपुलेशन एक लाख से कम है तो महाराष्ट्र की कराड़ क्लीनेस्ट सिटी है। मैक्सिमम सिटीजन पार्टिसिपेशन है शाहजहाँपुर के अंदर। चालीस लाख से ज़्यादा पॉपुलेशन और cleanest mega city Ahmedabad Gujarat. Fastest moving city Jodhpur Rajasthan. Self sustainable city Rajkot Gujarat. Mysuru Karnataka जो है वो मीडियम साइज के अंदर आई है, मीन्स तीन लाख से दस लाख। स्वच्छ सर्वेक्षण पीएम मोदी ने लॉन्च किया था 2016 के अंदर ताकि स्वच्छ भारत अभियान की परफॉर्मेंस को देखा जा सके, सिटीज़ के बीच में कंपटीशन रहे। कौन इस सर्वे को करता है? Quality council of India. Ministry housing and urban affairs है। सर्वे कौन करेगा? क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया। 1997 में ये बना था, एक्रीडिटेशन बॉडी है। नाउ जियो फिजिकल फिनोमिना देखेंगे, अर्थक्वेक, सुनामी, ये सब देखते हैं, थोड़े ज्योग्राफिकल फीचर्स। तो geothermal springs in Himalaya release large amount of carbon dioxide. एक स्टडी की गई। स्टडी किसने की? Wadia institute of Himalayan geology ने। एंड कि हिमालयाज के अंदर जियोथर्मल स्प्रिंग्स हैं। जियोथर्मल स्प्रिंग्स जो होते हैं वो दस हज़ार स्क्वायर किलोमीटर जो हिमालय का गढ़वाल रीजन है उसे कवर करते हैं। एंड हिमालयाज ने काफ़ी हंड्रेड्स ऑफ जियोथर्मल जो स्प्रिंग्स है उन्हें लूज कर दिया है एंड जिसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड फैल रहा है। जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो यहाँ के जो कार्बोनेट रॉक्स की जो मेटामॉर्फिक डीकार्बोनेशन है उसकी वजह से हो रहा है। जो काफ़ी सारा जियोथर्मल वाटर है वो डोमिनेट मीन्स इवेपोरेट हो जाता है सिलिकेट वाटर्स की वेदरिंग की वजह से। हॉट स्प्रिंग क्या होते हैं? ये स्प्रिंग होते हैं, मीन्स फुहारे होती हैं, जो कि जियोथर्मल जो, जो मतलब, ज़मीन के अंदर जो पानी है जब वो गर्म होता है and that rises from the earth crust. जितना हम धरती के अंदर अंदर जाएंगे तो धरती बहुत गर्म है, मैग्मा मोल्टन रॉक आपको मिलेंगे। एंड ये जो मैग्मा है it is surrounded by the different layers of the earth, ठीक है।
तो अगर मान लीजिए कोई क्रैक या जो थ्रस्ट फॉल्ट रह जाता है लेयर्स ऑफ अर्थ के बीच में, तो अमाउंट ऑफ हीट जो है वो ट्रांसफ़र होती है मैग्मा से to the surrounding rocks and सभी जो थर्मल एनर्जी होती है वो ट्रांसफ़र होती है फिर रॉक से उस थ्रस्ट फॉल्ट के साथ जो भी वहाँ पे पानी होता है। जैसे जैसे धीरे पानी का तापमान बढ़ता रहता है तो वहाँ से आपको गर्म जो स्प्रिंग्स होती हैं वो नज़र आती हैं। देन माउंट सीनाबंग, तो सीनाबंग जो है वो इंडोनेशिया के सुमात्रा रीजन में है। दोबारा से जो वॉल्केनो एक्टिव हो गई है, पहले 2010 में हुई थी। इंडोनेशिया के अंदर काफ़ी सारी वॉल्केनोज आती हैं क्योंकि रिंग ऑफ फायर आपको पता होगा, सरकम पैसिफिक बेल्ट है। 75% वॉल्केनोज यहाँ आते हैं, 90% अर्थक्वेक्स यहाँ पर आते हैं। वॉल्केनो इतनी इरप्ट क्यों होती हैं? वॉल्केनो देखिए एक्टिव भी हो सकती है, डॉर्मेंट भी हो सकती है, एक्सटिंक्ट भी हो सकती है। जब मैग्मा सरफेस पे आ जाए तो वॉल्केनो आ जाती है। अगर मैग्मा सॉलिड रॉक से हल्का हो तो वो वेंट्स के थ्रू फिशर्स के रूप में निकलती है एंड जब वो इरप्ट हो जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं? Lava. Now why when are they explosive? सभी वॉल्केनिक इरप्शंस एक्सप्लोजिव नहीं होती एंड ये डिपेंड करता है कि मैग्मा कैसा है। तो पहले मैं आपको बता देती हूँ, उसके बाद मैं आपको टाइप्स ऑफ वॉल्केनो दिखाऊंगी। अगर मैग्मा रनी है, मीन्स ज़्यादा फ्लूइड है, थिन है, तो जो गैसेस बाहर से निकलेंगी and the gases can easily escape it, in which case the magma flow out towards the surface. दूसरी तरफ अगर मैग्मा थिक होगा, डेंस होगा, तो गैसेस एस्केप नहीं हो पाएंगी। देखो अगर कोई चीज़ पानी है, पानी बह रहा है तो गैस क्या होंगी, एस्केप हो जाएंगी, लेकिन अगर वो थिक है तो गैसेस उसमें से नहीं निकल पाएंगी, जिसकी वजह से प्रेशर ज़्यादा होगा एंड ज़्यादा वॉयलेंट एक्सप्लोजन होगा। ठीक है, तो अगर ज़्यादा पानी के फॉर्म में निकलता है तो वो थोड़ा ठीक है, अगर टाइट होता है तो फिर वो क्या हो जाता है, मुश्किल। ये आप डायग्राम देख सकते हैं, ये देखिए कैल्डेरा बन गई है, थोड़ी देर में यहाँ पे पानी जमा हो जाएगा। एंड यहाँ से शुरू करते हैं, this is your fissure. Fissure देखिए बिल्कुल पानी की शेप में है। This is shield volcano, shield है, ठीक है। Then this is your steep convex, steep convex आपको यहाँ पे नजर आएगा। ये वेंट है, मैग्मा है। देखिए this is your composite volcano. Composite volcano यहाँ पे आपको ये तीन दिखाई दे रही होंगी, ठीक है। आई मे बी मैं आप कलर चेंज कर देती हूँ। ये आपको कंपोजिट वॉल्केनो दिखाई दे रही होंगी, इसके अंदर से तीन पार्ट्स निकले हुए हैं। Then this is your caldera, ऊपर जो है कैल्डेरा मीन्स एकदम ब्लास्ट होता है एंड वहाँ की जो ज़मीन होती है वो वहाँ से हट जाती है, ठीक है। ये स्टीप कॉन्वेक्स है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये देखिए ये स्टीप है ना, दिस इज योर स्टीप, ये जेंटल स्लोप है। Now let's read about what are hurricanes. तो हरिकेन लोरा, लोरा आया है कहाँ पर? लुशियाना यूएस के अंदर। तो हरिकेन्स क्या होते हैं? वही आंधियाँ होती हैं, बहुत बड़ी बड़ी लार्ज स्वर्लिंग स्टॉर्म्स होते हैं, 119 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड पर चलते हैं गर्म ओशियन वाटर्स में। आई, आई वॉल, रेन बैंड्स क्या होते हैं, वी हैव डिस्कस्ड, हमने लास्ट वीडियो के अंदर ये डिस्कस किया है। ये जो होती है दिस इज योर आई, ठीक है। और ये जो ऐसे ऐसे this is your eye wall, ये रेन, रेन बैंड्स बने हुए हैं, ठीक है। ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस की वजह से होती है। 63 किलोमीटर स्पीड से जब, अ, स्पीड पहुँच जाती है तो उसे ट्रॉपिकल स्टॉर्म कहते हैं, जब उससे कम होती है तो ट्रॉपिकल डिप्रेशन कहते हैं, एंड जब 119 किलोमीटर पहुँच जाती है तो उसे हरिकेन कहते हैं। नाउ हरिकेन्स ये आप देख सकते हैं यहाँ पे अपने इंडिया के यहाँ पे क्या कहते हैं, साइक्लोन, कैरेबियन, हरिकर, मैंने याद किया था हरिकर, तो कैरेबियन कहाँ पे है, नॉर्थ अमेरिका के पास, तो हरिकेन यहाँ पे होता है। टाइफून, टाइफून कहाँ है, ऑस्ट्रेलिया के पास। Now warm ocean water, जब पानी का तापमान 26 डिग्री से ज़्यादा हो जाए, जब विंड्स हैं वो चेंज ना हो पाए, don't change much in speed and direction, तो उसकी वजह से स्टॉर्म्स बनते हैं। नाउ कुछ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पॉलिटी के टॉपिक्स पर आ गए हैं। जी एस टू हम करेंगे, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का comparison and all. So what is defamation? तो दिल्ली हाई कोर्ट ने Delhi police and Zee News को कहा है कि जो तृणमूल कांग्रेस एमपी महुआ मोइत्रा है, उन, उन्होंने जो मीन्स प्ले फाइल की है उसका जवाब दीजिए। एंड क्योंकि उनके अगेंस्ट डीफेमेशन केस उन्होंने फाइल किया था, अगेंस्ट हर ने डीफेमेशन केस, तो इशू क्या था, केस जो रिलेट करता है मिस मोइत्रा ट्वेंटी फिफ्थ जून 2019 को स्पीच दी थी पार्लियामेंट में, किस पर, सेवन साइंस ऑफ फैसिज्म के ऊपर। एंड एक टीवी शो चलाया गया, फिर जी न्यूज़ ने, आ, फाइल की defamation complaint against miss Moitra की, आ, जो स्टेटमेंट्स है वो अगेंस्ट द चैनल है। नाउ डीफेमेशन क्या होता है, डीफेमेशन मतलब कोई भी गलत स्टेटमेंट देना जिससे किसी पर्सन की रेप्यूटेशन पे फ़र्क पड़े, business, product, group, government, religion and nation पर फ़र्क पड़े। अब ये क्रिमिनल भी हो सकता है, सिविल भी हो सकता है। डिफरेंस यही है कि आपका ऑब्जेक्टिव क्या था। सिविल मतलब आपने जो गलती की है उसका आप कॉम्पनसेशन पे कर दो, एंड क्रिमिनल के अंदर आपको पनिशमेंट मिलेगी। लीगल प्रोविजंस क्या है, क्रिमिनल डिफेमेशन रूल है सेक्शन 499 ऑफ आईपीसी के अंदर। तो सिविल डिफेमेशन टॉर्ट लॉ पर बेस्ड होता है। सेक्शन 499 बोलता है कि डिफेमेशन किसी के भी थ्रू हो सकता है, आप चाहे शब्दों से बोलकर, लिख कर, किसी साइन से, किसी को भी अगर आप डिसरिस्पेक्ट शो करते हो। Now section 500 of IPC punishment बताता है, ठीक है। जो क्रिमिनल प्रोविजंस है वो मीन्स ऑफ हैरेसमेंट भी हो सकते हैं, पनिशमेंट में कन्वर्ट किया जाएगा। फंडामेंटल राइट तो है सबकी, लेकिन डिफेमेशन लॉ उसको भी थोड़ा देखता है। नाउ सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है, Subramanian Swamy versus Union of India की हुई थी, कोर्ट ने इसको वैलिड माना कि ये दोनों ठीक है। अगस्त 2016 में कोर्ट ने स्ट्रिक्चर्स भी पास किए तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर जयललिता के लिए, क्योंकि उन्होंने जो क्रिमिनल डिफेमेशन रोल था उसको गलत तरीके से यूज़ किया था। So now E W S quota challenge refer to constitutional bench. तो 10% रिजर्वेशन मिला हुआ है ई डब्ल्यू एस को। अभी आपने यूपीएससी का मेंस रिजल्ट भी देखा होगा, ई डब्ल्यू एस वाले बाजी मार गए, वेरी गुड। एंड 10 अनकॉन्स्टिट्यूशनल इसको बोला गया है आ, कि जो ग्रांट है वो कॉन्स्टिट्यूशनल भी है या नहीं है, 50% जो सीलिंग है वो उसको मीन्स ख़त्म करते हैं। तो ये एक फाइल आई है।
प्ले फाइल हुई है। रेफरेंस का क्या मतलब है? अगर आप आर्टिकल 145 सबसेक्शन 3 पढ़ेंगे तो जो मिनिमम नंबर ऑफ जजेस बैठते हैं, जब भी कॉन्स्टिट्यूशन को समझने की बात आए या लॉ को समझने की, तो वो कम से कम 5 होने चाहिए। सुप्रीम कोर्ट जो रूल है 2013 का, वो भी ये कहता है कि जो रिट पिटिशंस होती हैं, they that allege a violation of fundamental rights, जहाँ फंडामेंटल राइट्स की बात है वहाँ पे कम से कम 2 जजेस बैठे, एंड अगर सब्सिक्वेंट क्वेश्चन ऑफ लॉ हो तो 5 जज बेंच बैठेगी। नाउ जो लॉ है वो 2 ग्राउंड्स के ऊपर बेसिस होना चाहिए। पहला एक तो वो बेसिक स्ट्रक्चर को वॉयलेट करता हो, सेकंड it क्योंकि 103 अमेंडमेंट से ई डब्ल्यू एस को जो है क्या मिला हुआ है, आ, 10% रिजर्वेशन मिली हुई है कि सोशल जो डिसएडवांटेज जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं उनको रिजर्वेशन मिलेगी। दूसरा ये कहते हैं कि ये वॉयलेट करता है सुप्रीम कोर्ट के, आ, 1992 रूलिंग इंदिरा सोनी को, क्योंकि उसमें कहा था कि 50% रिजर्वेशन से ज़्यादा आप नहीं दे सकते। इशू ये है कि जो इकोनॉमिक रिजर्वेशन है वो आर्टिकल 15 और 16 को चेंज करके लाई गई। जो 3 जज बेंच थे उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया था कि 100 जो थर्ड अमेंडमेंट है जो 10% कोटा प्रोवाइड करती है उसको मीन्स उसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए मना कर दिया था। नाउ ये हर स्टेट का प्रेरोगेटिव है कि वो 10% प्रोवाइड कर सकते हैं अपनी स्टेट रन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में, गवर्नमेंट जॉब्स में। आर्टिकल 15 सबसेक्शन 6, 16 सबसेक्शन 6 चेंज किया जा चुका है। गवर्नमेंट ने ये भी आर्ग्यू किया कि आर्टिकल 46 में लिखा हुआ है कि ये डीपीएसपी का पार्ट है कि वो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस के इंटरेस्ट को प्रमोट करें। यहाँ पर जो क्लेम्स इंदिरा सोनी प्रिंसिपल पे थे तो गवर्नमेंट ने कहा कि हम Ashok Kumar Thakur versus Union of India के अंदर अकॉर्डिंग चल रहे हैं, जहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने 27% कोटा भी ओबीसी का ठीक माना था। कॉन्स्टिट्यूशन बेंच का 143 सबसेक्शन ये थ्री, आ, जो 143 है वो यही कहता है। 143 तो देखिए कहता है कि president of India supreme court के साथ कंसल्ट करे। 145 सबसेक्शन 3 ये कहता है कि जब भी कोई क्वेश्चन ऑफ लॉ हो तो उसको 5 जजेस की बेंच सुनेगी। लास्ट टॉपिक करेंगे आज का हम Arunachal groups push to six schedule status. तो ये अपने 371 सबसेक्शन ए के अकॉर्डिंग क्या मान रहे हैं कि हमें भी सिक्स शेड्यूल के अंदर डाल दो। अरुणाचल प्रदेश अभी फिफ्थ शेड्यूल में है तो उसे स्पेशल राइट्स नहीं मिल पाती हैं एंड सिक्स शेड्यूल में आना चाहते हैं ताकि सभी नेचुरल रिसोर्सेज के ओनर्स बन जाए, सिर्फ प्रोटेक्टर्स हम ना रहे, हमारी लेजिटिमेट ओनर राइट्स हों, नेचुरल रिसोर्सेज पे हम सेल्फ सफिशिएंट बन जाए। 10 ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स जो सिक्स शेड्यूल के अंदर हैं, जैसे ए एम टी एम के अंदर है ना, आसाम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम के अंदर, तो इसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने 1949 में पास किया था, ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स बनाई थी। एंड ये जो स्पेशल प्रोविजन है ये आर्टिकल 244 सबसेक्शन 2 एंड आर्टिकल 275 सबसेक्शन 1 के अकॉर्डिंग आता है। जो गवर्नर होते हैं वो इन ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट को ऑर्गेनाइज रीऑर्गेनाइज करते हैं। गवर्नर डिवाइड भी कर सकते हैं और ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट में 30 मेंबर होते हैं जिसमें से 4 को गवर्नर नॉमिनेट करते हैं एंड 26 जो होते हैं वो इलेक्ट होकर आते हैं। जो इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं उनका टाइम पीरियड 5 ईयर्स होता है। हर ऑटोनॉमस रीजन में एक सेपरेट रीजनल काउंसिल होती है। ये अपने land, forest, canal water, shifting cultivation से रिलेटेड कानून बना सकते हैं। विलेज काउंसिल्स भी होती हैं।
इनके पावर्स एंड फंक्शंस यही हैं कि ये चाहें तो primary schools, dispensaries, markets, ferries, fisheries, इन सब का ध्यान रख सकते हैं। Now Nagaland, Nagaland 371 subsection A के अकॉर्डिंग आता है कि स्टेट के अंदर पार्लियामेंट का तब तक वो रूल अप्लाई नहीं होगा जब तक नागालैंड असेंबली उसको हामी नहीं दे देगी। So thank you so much. 30 pages हमने कर लिए, हर दिन 20 पेजेस करेंगे। Up to 10 September your August current affair will be complete. Okay, after that I will not upload the September current affair compilation video. Please do it by yourself. I will upload the videos after the prelim. So thank you so much. Please, please, please share the videos, please.